नमस्कार, मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष और आप देख रहे हैं City Post live dot com. राजनीति गलियारे से खबर है। राजनीति गलियारे से बड़ी खबर ये है कि ज़्यादातर बाहुबली Congress के टिकट पर चुनाव लड़ना चाहते हैं। दरअसल पहले शुरुआत हुई थी anant singh से, जो Congress के टिकट के दावेदार हैं और Congress के नेता अखिलेश सिंह उनको टिकट दिलाने का वादा भी कर चुके हैं। anant singh Congress की रैली में भीड़ जुटाने के लिए जी जान से जुटे हुए भी हैं। आप देख ही चुके हैं कि किस तरह से हमने दिखाया कि Congress के नेता दिन रात एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए हैं, क्योंकि 27 साल बाद पटना के गांधी मैदान में Congress की रैली हो रही है। तो इस रैली को सुपरहिट करने के लिए Congress एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए है, क्योंकि इसी रैली की सफलता असफलता पर उसका बिहार में राजनीतिक भविष्य निर्भर करेगा। और मुझे लगता है कि जो सीटों का बंटवारा होना है उसका भी काफ़ी असर पड़ेगा रैली का सीटों के बंटवारे पर भी। तो Congress जी जान से जुटी हुई है। anant singh के बाद खबर आ रही है कि रामा सिंह, जो एलजेपी के पहले सांसद थे वैशाली से, अब एलजेपी ने उनको मना कर दिया है टिकट देने से। उनकी जगह पर दिनेश सिंह की पत्नी लड़ सकती हैं हाजी वैशाली से चुनाव एलजेपी के टिकट पर। तो रामा सिंह बेटिकट हो गए हैं और रामा सिंह Congress के उम्मीदवार हो सकते हैं या आरजेडी के उम्मीदवार हो सकते हैं शिवहर से। तो बाहुबलियों के बीच Congress और आरजेडी की टिकट लेने की होड़ मची हुई है। तो anant singh पहले हुए, दूसरे बाहुबली हुए रामा सिंह और तीसरे हैं आनंद मोहन, जो अभी जेल में हैं, लेकिन उनकी पत्नी लवली आनंद राजनीतिक रूप से काफ़ी सक्रिय हैं और वो भी शिवहर से ही चुनाव लड़ना चाहती हैं। तो वो भी चाहती हैं कि Congress का टिकट मिल जाए, Congress में वो शामिल भी हो रही हैं। तो अब किसको Congress का टिकट मिलेगा ये कहना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि Congress के टिकट के दावेदार कई हैं। मुंगेर में जहां anant singh Congress के टिकट के दावेदार हैं, वहीं पर रालोसपा के सांसद जो अलग पार्टी बना चुके हैं अरुण कुमार, वो भी Congress के टिकट के ही दावेदार हैं और वो तो कह रहे हैं कि अहमद पटेल से उनकी बातचीत भी हो चुकी है और उनका टिकट कंफर्म हो गया है। तो anant singh का टिकट अखिलेश कंफर्म बता रहे हैं। अखिलेश सिंह बिहार चुनाव के प्रभारी हैं चुनाव समिति के, तो अभियान समिति के। तो अखिलेश सिंह anant singh का टिकट कंफर्म कर रहे हैं और अरुण कुमार कह रहे हैं कि अहमद पटेल ने उनका टिकट कंफर्म कर दिया है। तो ये तीनों बाहुबली किस दल से चुनाव लड़ेंगे इस पर सबकी नज़र टिकी हुई है, लेकिन सबको Congress का ही टिकट चाहिए। लवली आनंद को भी Congress का टिकट चाहिए, रामा सिंह को भी Congress का टिकट चाहिए, anant singh को भी Congress का टिकट चाहिए। और चौथे बाहुबली हैं पप्पू यादव, जो मधेपुरा के सांसद हैं, उनकी पत्नी रंजिता रंजन भी सांसद हैं सहरसा से, तो वो भी दावेदार हैं Congress के टिकट के ही। तो Congress के टिकट पर आपको आश्चर्य नहीं होना चाहिए जब चार चार बाहुबली, बिहार के जाने माने बाहुबली चुनाव लड़ते नजर आएंगे लोकसभा चुनाव में। तो लेकिन Congress के नेताओं का क्या कहना है बिहार प्रदेश के? ये तो बाहुबली कह रहे हैं कि ऊपर से बात हो गई है, उनका टिकट कंफर्म हो गया है, लेकिन जो बिहार प्रदेश के नेता हैं कदावर नेता, उनकी क्या राय है, सुनिए।
अभी जब टिकटें तय नहीं है तब आप लोग कह रहे हैं तो हम क्या कमेंट दें? If but वाला कमेंट हम देते नहीं हैं, लेकिन हम जानते हैं आज़ादी से लेकर आज तक कोई भी अपराधी को Congress ने टिकट नहीं दिया।
नहीं, एक मिनट, आप एक चीज बताइए, कोई अपराधी को नहीं दिया है तो लोग क्या हैं? anant singh का क्या रिकॉर्ड है?
आप हमसे ज़्यादा जानते हैं, हमको उसमें कहने की जरूरत है नहीं।
मतलब आप सहमति नहीं देते हैं उनको टिकट देने,
नहीं नहीं, हम किसी को जो भी इसके चरित्र हैं, जैसे एक बात जान लीजिए कि वो स्थिति Congress में नहीं रहेगी कि इलाका में कौन सबसे बड़ा डकैत है, ये हर एक जनता जानती है, लेकिन थाना नहीं जानता। लेकिन Congress का थानादार ऐसा है आज़ादी से लेके आज तक कि वो जानता है कि कौन गलत है कौन सही है।
यानी Congress किसी भी अपराधी को टिकट देने के पक्ष में नहीं।
किसी भी बदनाम चेहरे को Congress टिकट देने नहीं जा रही।
तो आपने सुन लिया, ये वर्किंग प्रेसिडेंट हैं बिहार स्टेट Congress के धीरज कुमार। पद बड़ा है, नाम भी बड़ा है, बड़े कदावर नेता हैं और ये भी बाहुबली ही किसी ज़माने में माने जाते थे, दबंग नेता माने जाते थे, लेकिन अब ये कह रहे हैं कि आपराधिक रिकॉर्ड वाले उम्मीदवार बिल्कुल उनको मंजूर नहीं है और congress party में अपराधियों को कोई तरजीह नहीं मिलती। तो धीरज Congress के बड़े नेता हैं, वर्किंग प्रेसिडेंट हैं बिहार प्रदेश कमेटी के, तो अब वो कह रहे हैं कि अनंत जैसे बाहुबलियों के लिए Congress में कोई जगह ही नहीं है। तो क्या होगा? मुझे लगता है कि इन बाहुबलियों की वजह से Congress में कहीं घमासान न मच जाए, महागठबंधन में कहीं रार न मच जाए, ये सबसे बड़ी बात है। तो खतरा तो बहुत बड़ा है, बाहुबलियों को लड़ाने पर जीत की गारंटी है लगभग, क्योंकि ये सारे बाहुबली लोकप्रिय हैं अपने इलाके में, लेकिन खतरा है पार्टी में बवंडर शुरू हो जाने का। क्या होता है, इनको टिकट मिलता है नहीं मिलता है, मिलता है तो पार्टी की सेहत पर क्या असर पड़ता है, महागठबंधन में रार मचती है या उसको आत्मसात कर लेता है महागठबंधन सहजता के साथ, ये देखने वाली बात होगी। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।